Hello friends, welcome to your channel royal cake. दोस्तों आज हम बनाएंगे बास्केट डिज़ाइन का केक। इसे बनाना घर में बहुत ही आसान है और बहुत से छोटे मोटे टिप्स से हम बना लेंगे। ओके, एक फीलिंग मैं आपको शेयर करती हूँ जो मैं इसके साथ बनाने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी जो फीलिंग के अंदर मुझे लगता है व्हिपिंग क्रीम डाला है, वहाँ पे मैंने जितना मुझे कंडेंस मिल्क चाहिए 1 टेबल स्पून डाला। आप ज़्यादा से ज़्यादा 3 टेबल स्पून तक डाल सकते हो। और यहाँ पे मैंने हाफ TSP मावा एसेंस डाला है। 50 ग्राम यदि आपके पास मावा है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो जो मार्केट में अवेलेबल है। 1 टेबल स्पून यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर डाला है। यहाँ पे आप 3 टेबल स्पून भी बढ़ा सकते हो यदि आप 1 kg का बना रहे हो। तो टोटल हम हाफ kg का जो स्पंज है वो 1 kg का बन जाता है, उसमें हम वर्क करने वाले हैं। जब हम 1 kg के आइसिंग का काम करते हैं तो हमें 5 ml जितनी जो क्रीम है वो व्हिपिंग करनी होती है, यानी कि 1 kg में हमको 500 ml लगते हैं। ड्राई फ्रूट भी आप यूज़ कर सकते हो, आपकी मर्जी है। तो सबसे पहले जो हमने हाफ kg के लिए जो स्पंज 1 kg के जो आइसिंग का स्पंज केक के लिए जो लिया था वो लेते हैं। और मैं इस तरीके से नाइफ़ को पहले दूसरा, तीसरा और 4 ऐसे तरीके से मैं 4 कट कर दूंगी, ठीक है। तो मैं पहले थोड़ा थोड़ा करूंगी और ऊपर से हमेशा हाथ पकड़ते हुए पहले कट करनी चाहिए, जैसे कि मैं कर रही हूँ। ओके, तो ये हमें सबसे पहले और धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा ही करना चाहिए और फिर एकदम एक साथ हमें ऊपर का हाथ रखते हुए फर्स्ट पार्ट निकाल देना है। एल्यूमिनियम का फॉइल या पेपर जो भी आप पास में रखते हो वहाँ रखते जाना है, ठीक है। सेकंड भी हम इस तरीके से पहले थोड़ा थोड़ा कट देंगे। पहले हम निशान बनाएंगे, शाइन दे देंगे, उसको एक टिक दे देंगे, ठीक है। जितनी लेयर आपको काटनी है उतनी आप टिक दे दोगे और फिर उसको धीरे धीरे कट कर दोगे। यहाँ पे आप धागे का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से 3 कट किया है मैंने, ठीक है। तो आप यहाँ पे 4 कर सकते हो यदि आपको टॉल साइज़ का जो चाहिए। स्पेचुला ले लीजिएगा, बहुत ही यूज़फुल होगा हमें। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा वीडियो मेमोरी की वजह से कट गया था। जो मैंने लेयर लगाया था, मैंने यहाँ पे जैसा केक था वैसे ही नीचे की लेयर रख दी थी। वहाँ पे मैंने पानी का जो शौक है वो थोड़ा कम किया था क्योंकि मुझे उठाना था। सेकंड हमने लेयर सिर्फ ऊपर से क्रीम डाली थी एंड मेरी क्रीम भी थोड़ी ख़त्म हो गई थी, नहीं तो जो क्रम कोट हम करते हैं वो साइड से आपने देख रहा है वो दिख नहीं रहा है ना, तो वो मेरी क्रीम ख़त्म हो गई थी। आपको वहीं पे ही क्रम कोट देते हुए जाना है। जैसे आपकी क्रीम फर्स्ट लेयर लगाई, सेकंड लेयर का आपने रखा तो वहीं पे आपको खड्डे को फिल करना है। मेरा यहाँ पे क्रीम भी कम हो गई थी एंड मेरी मेमोरी भी ख़त्म हो गई थी वीडियो की, तो उस वजह से मेरे को थोड़ी प्रॉब्लम हुई, लेकिन मैं आपको पूरा डिटेल में बता रही हूँ तो आपको वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। पानी को अच्छे से पिला देना, शौक अच्छे से कर देना और सबसे जो नीचे हमने जो बटर पेपर वाला पार्ट था वो ऊपर रखना है, क्योंकि आप देख सकते हो बटर पेपर निकाल देंगे क्योंकि इससे ही हमारी सेप एजेस की फिनिशिंग आएगी। अभी हमें रफली मैं यहाँ पे खड्डे भर रही हूँ। खड्डे को आपको सबसे पहले फिल करना है। ओके, तो खड्डे को हम अच्छी तरह से फिल करेंगे। इस तरीके से मैं खड्डे को फिल करते हुए जाऊंगी और आप देख रहे हो जितने भी खड्डे वो कर दूंगी। मैंने इसलिए ये इस तरीके से कर रही हूँ, आप इस तरीके से करना जैसे कि सेकंड मैंने 90 डिग्री को पकड़ते हुए किया है वैसे आप करना। ओके, तो इस तरीके से सबसे पहले आपको खड्डे को फिल करना है, फिर ही ऊपर से आपको लेना है। इससे क्या होता है, आपकी जो फिनिशिंग है वो बहुत अच्छी आती है। क्रम कोट आपको इस तरीके से देना है और इसे आधा घंटा फ्रीज में रख दो। ये आधा घंटा यदि आप इसको फ्रीज में रख देते हो सेट होने के लिए, तो जब आप इसके सेकंड लेयर लगाते हो तो यकीन मानो, ट्रस्ट मी, उसका रिजल्ट सेप एजेस का बहुत अच्छा आता है। क्रीम सेट हो जाती है, जो केक के जो छोटे छोटे पार्ट होते हैं वो नहीं बिखरते। ओके, यदि आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपको ऐसा ही करना चाहिए। ओके, जो भी पार्ट है। तो अभी हम इसको थोड़ी देर फ्रीज में आधा घंटा सेट होने देंगे। जब सेट हो जाएगा तो हम सेकंड लेयर लगाएंगे। यहाँ पे हम बास्केट के लिए मैं अपने कलर चूज़ कर रही हूँ, वो मैं बताऊँगी कि मैंने पैरेट ग्रीन का जो डार्क कलर कैसे बनाया। आप वुडन का भी टेक्सचर दे सकते हो, उसके लिए आपको orange colour, brown colour and थोड़ा येलो कलर को मिक्स करते हुए वुडन का क्रीम में मिक्स करना है तो वो वुडन का कलर बन जाएगा। ओके, तो इस तरीके से करना है। अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑरेंज कलर डालूँगी, जो मुझे कलर चाहिए उसके लिए मैं थोड़ा ऑरेंज कलर डालूँगी। इस तरीके से मैंने ऑरेंज कलर डाला। थोड़ा मैं यहाँ पे येलो कलर भी डालने वाली हूँ एंड थोड़ा मैं यहाँ पे ब्राउन कलर भी डाल रही हूँ। आपको वुडन चाहिए तो क्या कौन सा कलर डालना है आपको, ब्राउन, येलो और ऑरेंज, ये तीन डालना है। मैंने यहाँ पे तीनों तो डाल दिया। अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक कलर दे के वो वाला क्रीम बनाऊंगी। तो कलर कॉम्बिनेशन आप इस तरीके से बना सकते हो, उसके लिए आपको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ कलर एंड कॉम्बिनेशन आने चाहिए। आपको फिर से पीछे आना पड़ेगा। जब हम ड्राइंग करते थे, जब हम कौन से फोर्थ या फाइव क्लास में रहते थे तो हमें कलर सिखाया जाता था, तो वो चीज़ हमारी इधर काम आने वाली है कि कैसे आपको कलर कॉम्बिनेशन बनाने हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मेरा थोड़ा येलो हो गया है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक कलर डालूँगी, एकदम मैजिक। यहाँ पे मैं मैजिक कलर के वो कलर मिस्ट के कलर यूज़ कर रही हूँ। ओके, तो ये दोनों कलर मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। ये देख सकते हो ब्लैक कलर डालने से मेरा वो कलर इफेक्ट आ गया है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे ये वाला कलर बनाया और इससे ना जो बास्केट डिज़ाइन का कलर है ना वो बहुत खिल के आएगा। एंड यदि आप ये वाला कलर नहीं बनाओगे तो I suggest कि आप वुडन वाला भी बना सकते हो, वो भी बहुत अच्छा लगता है। ओके, तो यहाँ पे ये स्टार नोजल के इस तरीके के जो नोज़ल है वो यूज़ कर सकते हो बास्केट डिज़ाइन में, या फिर आपको इस तरीके के जो मैं दिखा रही हूँ उसको देख लो आप, तो वो भी यूज़ कर सकते हो। वो स्पेशली बास्केट डिज़ाइन के लिए आ रहे हैं, लेकिन मैं यहाँ पे नॉर्मली जो हमारे पास अवेलेबल रहता है स्टार नोजल, मैं उससे ही डिज़ाइन करके बता रही हूँ, क्योंकि वो ज़्यादातर मिलता नहीं है स्टार नोजल, तो हम ख़रीद लेते हैं। तो इस तरीके से एक गिलास के अंदर ही आपको डालना चाहिए। और क्रीम को देखो जितना मैंने भरा है उतना ही भरना चाहिए, एक्सेस नहीं भरना चाहिए। हाथों की जो गर्मी है उससे क्रीम मेल्ट हो जाती है, तो उसको थोड़ा ही करना है। अब दोस्तों आप यहाँ पे मेन स्टेप देखने वाले हो, सेकंड लेयर। अभी जैसे मैं इस कलर की बास्केट बनाने वाली हूँ, पैरेट ग्रीन जो डार्क है, तो उसी कलर को मुझे सेकंड क्रम कोट करना, मतलब क्रम कोट के बाद डबल जो लेयर है वो करनी होगी। ओके, यहाँ पे आप वुडन कर रहे हो तो यहाँ पे वुडन की क्रीम आपको लगानी पड़ेगी, या फिर कोई भी आप केक में बना रहे हो तो वो आपको देनी है। और हमेशा सेकंड जब अपन क्रम कोट के बाद डालते तो ऊपर से डालना होता है और पहले सारा जो एक्सेस है वो निकाल देना है नीचे की साइड। यदि आप शेप एजेस बना रहे हो तो क्रीम में कंजूसी नहीं करनी है, आपको काफ़ी सारी क्रीम लेनी है और फिर धीरे धीरे करते हुए इस तरीके से आपको फील करते हुए चले जाना है। ओके, तो यहाँ पे तो मैं डिज़ाइन बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पे एक्सेस जितनी भी क्रीम है वो निकाल दूँगी और यहाँ पे मुझे शेप एजेस देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं एक फिनिशिंग लेवल ज़रूर दूँगी जिससे मेरा केक है वो सुंदर दिखे। इस तरीके से ऊपर से आप निकाल सकते हो। आप यहाँ पे नॉर्मल वाटर भी लेके ऊपर का जो फिनिशिंग है वो स्पेचुला की मदद से आप उसको लेवल पे अच्छे से फिनिशिंग दे सकते हो। आप सिर्फ हाथों को देखो, करीबन मुझे इस केक को फिनिशिंग देते हुए 20 मिनट लग गए थे फ्रेंड्स। 20 से 25 मिनट लग जाते हैं और आपकी और अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है तो 10 मिनट लगते हैं, नहीं तो आपको यदि आप स्टार्टिंग लेवल पे हो तो 1 घंटा भी लग जाता है इस तरीके से फिनिशिंग देने में। आप देख सकते हो कितनी अच्छे से हमने दी है, एक्सेस हमने सारा निकाल दिया है। अभी मैं स्टार नोजल जो हमने लिया था उसका यूज़ करेंगे और जो अपनी क्रीम है उसके अंदर हम डाल देंगे। ओके, तो एक मैं पेपर भी रखूँगी, टिश्यू। सबसे पहले मैं एक लंबी लाइन खींचूँगी बीच में से और फिर ऊपर से मैं 5 ऐसे गैप देते हुए बनाऊंगी। ठीक है, आप देखो मैं कैसे डिज़ाइन बना रही हूँ। सबसे पहले हमें बीच में एक लाइन दे देनी है और उसके ऊपर हमें 5 लाइनें और निकालनी है। जो ऊपर की लाइन निकालेंगे वो हमेशा छोटी लाइन होती है, नीचे की जो लाइन होती है वो बड़ी होती है। और जहाँ पे हमारी ऊपर की लाइन छोटी लाइन ख़त्म होती है वहाँ से हम फिर से दूसरी लाइन लेंगे और जो गैप दिख रहा है उस गैप से हम फिर से ऊपर से लेंगे। तो इसी तरीके से हम साइड में भी भर देंगे और ऊपर भी भर देंगे। तो बास्केट डिज़ाइन में सबसे पहले आपको हॉरिजॉन्टल लाइन लेनी है, फिर वर्टिकल लेनी है।
इस तरीके से आपको लेना है फ्रेंड्स, और बीच के जो भी पार्ट है उसको हम फिल कर देंगे। और देखो एक ही कलर से लेने से जो बीच के खड्डे हैं वो आपको दिखेंगे नहीं, फिनिशिंग दिखेगी, ठीक है। यहाँ पे यदि आप येलो कलर से क्रम कोट के बाद देते थे तो वो येलो कलर दिखते थे और आपका केक अच्छा नहीं दिखता था। तो मैं इसी तरीके से सारा फिल करके आपको दिखाती हूँ। पूरा का पूरा जो साइड में है मैं इसी तरीके से भर दूँगी, बास्केट डिज़ाइन बना दूँगी। तो इस तरीके से हमें सारा फिल करना है दोस्तों, तो आपको भी इसी तरीके से करना है। ओके, तो ये केक बनाने में मुझे कम से कम लगा था 35 मिनट्स। ओके, तो 35 मिनट्स लगा था। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट किया है, लेकिन मैंने डिटेल में आपको बताया। यहाँ पे मेरा थोड़ा येलो क्रीम था वो मेल्ट हो गया था, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और येलो डाला है, लेकिन मैं ज़्यादा येलो नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं उसका जो पाइपिंग में डाल के उसको एक साइड इफ़ेक्ट देने वाली हूँ। जब भी हम क्रीम में कोई कलर डालते तो वो लाइट ही रहता है। यदि आपको डार्क डालना होता है तो आपको पाइपिंग बैग में एक टूथपिक से वो लाइन चलानी होती है, या फिर 2-3 ड्रॉप डाल के उसको पूरा अच्छे से दोनों हाथों को फैला लेना है, उससे भी वो कलर आ जाता है। अभी मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा देती हूँ कि वो कैसे लेते हैं। यहाँ पे आप तीखा वाला जो नोज़ल है स्टार वाला वो मैंने लिया है। स्टार में भी बहुत सारी वैरायटी होती है, आप कोई भी ले सकते हो, ऐसी डिज़ाइन बन जाएगी। मैं कट करके यहाँ पे डाल रही हूँ। ओके, अभी आप देख रहे हो जैसे ये मैंने पाइपिंग में येलो कलर मिस्ट का डाला और ये मैंने मैजिक कलर का डाला है, ठीक है। इस तरीके से मैंने अंदर डाला। अंदर डालने से जो मैं ऐसे लाइन चला रही हूँ तो वो ऊपर की लाइन में आएगी और इसे मैं पूरे दोनों हाथों से इस तरीके से मिक्स कर दूँगी तो वो पूरा डार्क कलर आ जाएगा। ओके, क्रीम में कभी भी डार्क नहीं आता, लेकिन आपको यदि डार्क देना है, ये रेड कलर देना है तो इसी तरीके से आप डार्क कलर दे सकते हो। ओके, अभी यहाँ पे जैसे मैंने हाफ केजी का स्पंज जो बनाया था 6 इंच का टीन का, तो उस टीन का एक बेस भी आता है, नीचे का जो केक बेस होता है उसको मैंने हाफ कट कर दिया था एंड हाफ कट करने के बाद में मैंने वो बनाया था। तो फ्रेंड्स अभी हमने ये फिल कर दिया है और यहाँ पे हमने स्टार बनाए हैं, छोटे छोटे हमने इस तरीके के स्टार बनाए हैं। आप रोजेज़ का भी यूज़ कर सकते हो, उसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था 6 इंच का जो मैंने टिन लिया था उसका बेस मैंने लिया है उतना ही उसको मैंने हाफ कट करके राउंड में इस तरीके से कट कर दिया है। सिर्फ आपको सर्कल को हाफ कट करना है। यहाँ पे भी मैं लंबे लंबे लाइन करके यहाँ पे भी स्टार नोज़ल बना दूँगी। सो स्टार नोज़ल से ये जो हमारा बास्केट डिज़ाइन है वो बना दूँगी फ्रेंड्स। तो कुछ भी आपको लगे, कैसा लगे, आप कमेंट सेक्शन में हमें दीजिए, इससे रिलेटेड हम आपकी क्वेरी सारी सॉल्व आउट करेंगे। ओके, तो मैं यहाँ से फिल कर देती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। और यहाँ पे आप अपना इनोवेशन, अपने आइडिया, अपना कुछ भी जो आपको बास्केट डिज़ाइन बनानी है वो बना सकते हो। और देखो कितना इजी है, सिर्फ बेस को आपको कट करके वहाँ पे हाफ पार्ट में लगाना है। और मैंने कहाँ लगाया था, जब हम स्टार्टिंग में एक लंबी लाइन जब बास्केट की डिज़ाइन कट की थी ना, मतलब साइड से एक लंबी लाइन निकाली थी, वहाँ पे मैंने ये जो हाफ कट करके बेस है जो लगाया है। ओके, इसीलिए मैंने वो हाफ वाला उस तरीके से बनाया था एंड हाफ मैंने रोजेस की थी। यहाँ पे आप बड़े बड़े फ्लावर भी कर सकते हो। यहाँ पे थोड़ा वो कलर अच्छा नहीं है, मेरी थोड़ी सी क्रीम ख़त्म हो गई है। ओके, तो आपको 1 केजी का अच्छी खासी स्पंज जो रहता है, हाफ केजी का जो स्पंज रहता है उसके लिए 500 ml cream को व्हिप करना होगा। ओके, इतनी आपकी लग जाती है। तो फ्रेंड्स ये हमारा बास्केट डिज़ाइन बन गया है, मैंने इसको पूरे अच्छे से बना लिया है। यहाँ पे थोड़ा सा मेरे फॉन्डेंट के रोजेस पड़े थे एनिवर्सरी पे जो मैंने केक बनाया था, फेसबुक पे है मेरा वो royal cake पे, तो उसके जो रोजेस है वो मैं यहाँ पे थोड़ा ऐसे ही डेकोरेशन के हिसाब से रख दूँगी। और यहाँ पे आपके पास यदि पैरेट ग्रीन कलर का डस्ट हो तो उससे शाइन दे सकते हो। ओके, वुडन वाले में आप ब्राउन कलर का जो डस्ट है वो यूज़ करोगे तो उससे शाइन आ जाती है। सिल्वर कलर के जो स्प्रिंकल लगा सकते हो, डस्ट कलर आते हैं सिल्वर कलर के, शाइन वाले आते हैं, वो आप छिड़क सकते हो, स्प्रिंकल कर सकते हो, तो उससे एक ग्लॉसी लुक आ जाएगा। तो कैसा लगा आपको हमारा केक, तो प्लीज़ कमेंट में बताइए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी, नए एपिसोड, नई क्लास के साथ। Bye bye.